हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं कि कैसे आप bull trap से profit बना सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम समझेंगे कि bull trap होता क्या है। तो आप नाम से ही काफ़ी हद तक गेस कर सकते हैं, यानी जहाँ पे बुल को ट्रैप किया जाता है, यानी जहाँ पे बायर्स को ट्रैप किया जाता है। तो सबसे पहले हम इस कॉन्सेप्ट को समझेंगे कि bull trap होता क्या है और बायर्स को कैसे ट्रैप किया जाता है और उस ट्रैप से हम खुद को कैसे बचा सकते हैं, फिर हम उस ट्रैप से खुद को बचाते हुए कैसे हम PROFIT बना सकते हैं। इस पूरे कॉन्सेप्ट के ऊपर हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। यानी जहां पे मैक्सिमम लोगों का नुकसान होता है वहां से हम अपने नुकसान को तो हटा ही रहे हैं, साथ ही साथ उस नुकसान से अपने PROFIT बना रहे हैं। तो जहां से हमारा ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल काफ़ी इंक्रीज होता हुआ दिखेगा। तो ये कॉन्सेप्ट समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके लिए अगर आप स्टॉक मार्केट में लंबे समय तक सर्वाइव करना चाहते हैं तो। तो चलिए इस कॉन्सेप्ट को इस वीडियो में हम डिटेल से समझते हैं। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं ये जो चार्ट है आपका एसबीआई लाइफ का डेली चार्ट है। तो यहाँ पे अगर हम टाइम फ्रेम की बात करें तो इसका आप इस्तेमाल कहीं भी कर सकते हैं, डेली चार्ट में या फिर वन आवर के चार्ट में या फिर फिफ्टीन मिनट के चार्ट में या फिर फाइव मिनट के चार्ट में। तो यहाँ पे टाइम फ्रेम का कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। जो यहाँ पे हम आइडेंटिफाई कर रहे हैं टेक्निक्स, वो टेक्निक आपको अप्लाई करना है किसी भी टाइम फ्रेम में, तो आप काफ़ी हद तक ये सारा काम कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम क्या समझेंगे, सबसे पहले यहाँ पे हमें समझना है कि bull trap होता क्या है, bull trap क्या है, इस कॉन्सेप्ट को समझेंगे। फिर हम देखेंगे कि इससे हम कैसे अपने आप को बचा सकते हैं, हम इसको कैसे अवॉइड कर सकते हैं, यानी यहाँ से जो लॉस होता है उस लॉस को हम कैसे अवॉइड कर सकते हैं। फिर यहाँ पे लॉसेस को अवॉइड करते हुए कैसे हम यहाँ से PROFIT बना सकते हैं, इस कॉन्सेप्ट को अल्टीमेटली हमें समझना है। तो चलिए इस वीडियो में हम इन तीन चीज़ के ऊपर फोकस करेंगे। तो सबसे पहले bull trap होता क्या है, इस कॉन्सेप्ट को समझते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे इसके लिए हमें क्या फाइंड करना पड़ेगा, हमें एक रेसिस्टेंस लेवल आइडेंटिफाई करना पड़ेगा जो कि काफ़ी क्रूशियल और काफ़ी स्ट्रांग होना चाहिए। तो अगर आप यहाँ पे बात करें, इस चार्ट में देखें तो प्राइस आपका नीचे से ऊपर गया है और यहाँ से प्राइस आपका नीचे आया, मतलब ये जो लेवल है आपका एक रेसिस्टेंस के रूप में फॉर्म किया है। अब यहाँ पे क्या हुआ, प्राइस इसके बाद नीचे आया, नीचे ऊपर कर रहा, पूरा इसके नीचे ही ट्रेड करता हुआ दिख रहा और ये हमारा एक स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस लेवल बन गया जिसको यहाँ पे हम मेंशन कर देते हैं। अब देखिए यहाँ पे ये एक स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल इसको ब्रेक करके इसके ऊपर निकला है और ये काफ़ी ज़बरदस्त ग्रीन कैंडल है। और यहाँ पे अगर हम वॉल्यूम की बात करें इस ग्रीन कैंडल पे तो देख सकते हैं हमें पॉजिटिव वॉल्यूम भी अच्छा खासा दिख रहा है। और इस ग्रीन कैंडल में एक और खासियत है कि ये जहाँ पे ओपन हुआ है वही इसका क्या बन गया, लो बन गया। मतलब ये क्या दिखा रहा है कि इस कैंडल पे जो बायर्स हैं वो काफ़ी हद तक हमें स्ट्रांग दिख रहे हैं। तो हमें एक ऐसा ही ग्रीन कैंडल चाहिए जो कि रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करके इसके ऊपर क्लोजिंग दे और इसमें टेल भी ज़्यादा नहीं है। मतलब यहाँ पे स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल यानी जहाँ पे बायर्स का स्ट्रेंथ है उसके साथ रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक किया है। अब जैसे यहाँ पे ब्रेक किया है आपको क्या देखने को मिलेगा, आपको यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। और कई जगह आपको चीख चीख कर बताया जाएगा कि यहाँ पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिला, आप बाई करो, नहीं बाई करोगे तो आप अपॉर्चुनिटी मिस कर दोगे, चाहे यूट्यूब चैनल हो या फिर सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म हो या फिर न्यूज़ चैनल हो, बिजनेस वाला चैनल हो, उन सब पे आपको इस तरीके का इंफॉर्मेशन दिया जाएगा कि इस पार्टिकुलर स्टॉक्स में ब्रेकआउट देखने को मिला, इसमें आप बाई साइड की तरफ एंट्री ले सकते हो। और आप जैसे यहाँ पे बाई साइड की तरफ एंट्री लोगे, प्राइस नीचे आया, यहाँ पे आप ट्रैप में फंस जाओगे और आपको अल्टीमेटली लॉस उठाना पड़ेगा। तो यही जो ट्रैप में आप फंसते हैं, इसी ट्रैप को क्या कहा जाता है, bull trap, जहाँ पे आपको फेक ब्रेकआउट दिखा के बुल्स को यानी बायर्स को ट्रैप किया गया है। तो यही होता है आपका bull trap. तो उम्मीद करते हैं कि bull trap के कॉन्सेप्ट को आप समझ गए होंगे, जहां पे फेक ब्रेकआउट दिखा के बायर्स को ट्रैप किया जाता है। अब हम दूसरे कॉन्सेप्ट पे आते हैं कि कैसे हम इस bull trap से अपने आप को बचा सकते हैं, कैसे हम इसको अवॉइड कर सकते हैं और साथ ही साथ यहाँ पे जो हमें लॉस मिलेगा इस लॉस को भी हम कैसे अवॉइड कर सकते हैं। चलिए इस कॉन्सेप्ट को समझते हैं, फिर हम समझेंगे इससे कैसे PROFIT बनाया जा सकता है। तो PROFIT बनाने से पहले हमें लॉस को कैसे अवॉइड करना ये भी समझने की ज़रूरत है, क्योंकि इस सिचुएशन में मैक्सिमम लोग नुकसान करते हैं। तो सबसे पहले जो नुकसान से हम कैसे बच सके वो हमें देखना, फिर तो हम PROFIT बनाना सीख ही जाएंगे, वो ज़्यादा आसान है। तो अब देखिए यहाँ पे हम एक क्लियर कट ड्राइंग कर देते हैं जिससे आपको ये कॉन्सेप्ट समझने में और ज़्यादा आसानी होगी। तो यहाँ पे अब क्या कुछ हो रहा, प्राइस रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकल रहा, इसके हम हाई को मार्क कर लेंगे, जो कैंडल ब्रेकआउट दिया उसके हाई को मार्क कर लेंगे। अगर उसके हाई के ऊपर फॉलो अप आपका इसी तरह का ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन होता है जहां पे बायर्स आपकी स्ट्रांग दिखते हैं, तो यहाँ पे हमें क्या देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे हमें रियली में ये ब्रेकआउट देखने को मिलेगा, ये फेक ब्रेकआउट नहीं होगा। उसके बाद हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे, लेकिन अगर ऐसा नहीं हुआ तो हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट नहीं करेंगे। यानी यहाँ पे हम एक चीज़ के लिए वेट करेंगे, वो क्या होगा, यहाँ पे हम कंफर्मेशन के लिए वेट करेंगे, जो कि जनरली लोग वेट करना पसंद नहीं करते हैं। लेकिन अगर आपको स्टॉक मार्केट में लंबे समय तक बना रहना है तो आपको वेट करना सीखना होगा, आपको पेशेंस करना सीखना होगा, आपको पेशेंस के साथ मार्केट में बने रह सकते हैं। अगर आपके पास पेशेंस नहीं है तो आप मार्केट में लंबे समय तक नहीं टिक सकते हैं। ये चीज़ आपको समझने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे हम कंफर्मेशन के लिए वेट करेंगे। अगर यहाँ पे हमने कंफर्मेशन के लिए वेट किया है तो हमने क्या देखा है कि इस ग्रीन कैंडल पे हमें पॉजिटिव वॉल्यूम दिखा है। उसके बाद अगला कौन सा कैंडल बना, उसके बाद अगला जो कैंडल बना आपका रेड कैंडल बना, जो कि हमें सेलर्स को डिनोट कर रहा है। मतलब प्राइस ब्रेक करके तो ऊपर निकल गया, लेकिन उसके बाद फॉलोअप बायर्स नहीं आया, बायर्स ने साथ नहीं दिया, बीच रास्ते में साथ छोड़ दिया, तो उसके बाद सेलर्स हावी होते हुए दिख जाएंगे और यहाँ पे आपका जो रेड वॉल्यूम है वो भी हमें क्लियर कट देखने को मिल रहा है। तो इस तरीके से यहाँ पे हम बच सकते हैं कंफर्मेशन के लिए वेट करके। तो इस तरीके से जो bull trap होता है उस bull trap से हम बच सकते हैं, इस bull trap को हम अवॉइड कर सकते हैं। साथ ही साथ जो लॉस होता है यहाँ पे इस तरीके से हम अवॉइड कर सकते हैं कंफर्मेशन के लिए वेट करके। ठीक है, अब तीसरे पॉइंट पे आते हैं कि यहाँ से हम PROFIT कैसे बना सकते हैं, ये हम देखते हैं। तो सारा पॉइंट हम एक एक करके डिस्कस करें जिससे आपको सारा कॉन्सेप्ट अलग-अलग समझने में आसानी हो, और जब हम इंप्लीमेंट करेंगे तो सारे कॉन्सेप्ट को एक साथ इंप्लीमेंट करेंगे, डिफरेंट एग्जांपल भी हम इसके लिए देखेंगे। अब देखिए, अब हमें ट्रेड इनिशिएट करने के लिए क्या करना होगा। जो आपका रेड कैंडल है, रेड कैंडल का क्लोजिंग कहाँ पे चाहिए? रेड कैंडल का क्लोजिंग चाहिए जो रेसिस्टेंस है उसके नीचे, यानी बिलो रेसिस्टेंस हमें इसका क्लोजिंग चाहिए। और ये सारा काम कहाँ पे होना चाहिए? ये सारा काम आपका रेसिस्टेंस लेवल के पास ही होना चाहिए। रेसिस्टेंस लेवल के बीच में या सपोर्ट लेवल करीब हो रहा है तो फिर कोई काम का नहीं है, रेसिस्टेंस लेवल के पास होना चाहिए, वो भी कंडीशंस प्री डिफाइन है। तो यहाँ पे हमें क्लोजिंग इसके नीचे चाहिए। तो देखिए जो रेजिस्टेंस लाइन है, क्लोजिंग ये कैंडल आपका इसके नीचे दे दिया, यानी ये जो रेजिस्टेंस लाइन है इसके नीचे हमें यहाँ पे क्लोजिंग मिल गया, यानी इस कंडीशन को इसने सेटिस्फाई कर दिया। अब हमें क्या चाहिए? अब यहाँ पे भी हम कंफर्मेशन कैंडल के लिए वेट करेंगे, यानी हमें एक और रेड कैंडल चाहिए विथ रेड वॉल्यूम जो कि हमें गिरता हुआ दिखे। तो देख सकते हैं यहीं पे अगर हम बात करें तो एक और रेड कैंडल का फॉर्मेशन हुआ और रेड वॉल्यूम के साथ फॉर्मेशन हुआ है। मतलब यहाँ पे भी हम इस कैंडल क्लोजिंग का वेट करेंगे, जैसे कैंडल क्लोज हुआ अगला कैंडल ओपन होते ही यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर लेंगे, यानी यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, सेल साइड की तरफ हमारा एंट्री बन जाएगा। और ये जो पॉइंट होगा मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। फिर प्रीवियस जो भी स्विंग लो है ये हमारा क्या बन जाएगा, ये हमारा बन जाएगा आपका टारगेट प्राइस। तो इस तरीके से क्या कर सकते हैं हम, bull trap को आइडेंटिफाई करके, bull trap को अवॉइड करके, bull trap से बच के यहाँ पे हम bull trap से profit बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मेरा जो रिस्क है वो भी काफ़ी कम है और रिवॉर्ड मुझे अच्छा खासा मिलता हुआ दिख रहा है। तो रिस्क रिवॉर्ड भी मेरे फेवर में है, तो वो भी हमारे फेवर में है, तो उसके बेसिस पे भी हम ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। तो इस तरीके से bull trap जहाँ पे मैक्सिमम लोगों का क्या हो रहा है, नुकसान हो रहा है, उस नुकसान को हम किस में कन्वर्ट कर लिए, PROFIT में। तो अगर आप नुकसान से बच जाते हैं तभी आपका ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल इंक्रीज हो जाएगा। अगर आप लॉस को PROFIT में कर लेते हैं तो आप काफ़ी हद तक अपने ट्रेड के एक्यूरेसी लेवल को और ज़्यादा इंक्रीज कर सकते हैं, वहाँ पे आपका परफॉर्मेंस और ज़्यादा इंक्रीज करता हुआ दिख जाएगा। तो यहाँ पे हम दूसरा एग्जांपल लेते हैं जिससे आपको ये कॉन्सेप्ट समझने में और ज़्यादा आसानी होगी। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें एक रेसिस्टेंस लेवल IDENTIFY करना, जो कि मैंने आपको बताया था, प्री डिफाइंड कंडीशन है। प्राइस ऊपर गया, यहाँ पे आपका एक रेंज के बीच में घुमा, इसको ब्रेक नहीं किया, तो ये हमारा क्या बन गया, ये हमारा बन गया एक रेसिस्टेंस लेवल। उसके बाद प्राइस आपका अच्छा खासा नीचे आया, वापस से इस रेजिस्टेंस लेवल के करीब आया है और हमें क्या चाहिए, strong green candle with green volume. क्या होना चाहिए, रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करके ऊपर क्लोजिंग चाहिए, जो कि यहाँ पे हमें देखने को मिला। देख सकते हैं कि स्ट्रॉन्ग जबरदस्त ग्रीन कैंडल, सेम काम किया, ब्रेक करके इसके ऊपर क्लोजिंग दिया। अब यहाँ पे हम क्या वेट करेंगे, bull trap को अवॉइड करने के लिए यहाँ पे हम कंफर्मेशन के लिए वेट करेंगे। अब सारा काम यहाँ पे हम सिस्टमैटिक एक साथ करें, कंफर्मेशन के लिए वेट करेंगे। हमें इसके ऊपर ग्रीन कैंडल दिखना चाहिए विथ ग्रीन वॉल्यूम, हमें नहीं दिखा है। और इस कैंडल पे ग्रीन वॉल्यूम है या नहीं वो चेक करने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं जबरदस्त ग्रीन वॉल्यूम है, यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है जबरदस्त ग्रीन वॉल्यूम। तो सारा कुछ सेटिस्फाई है, यानी यहाँ पे मैक्सिमम लोग bull trap में फंस जाएंगे, लेकिन यहाँ पे हम नहीं फंसेंगे कंफर्मेशन का वेट करके। उसके बाद हमें क्या चाहिए कि strong red candle with negative volume, जिसका क्लोजिंग रेजिस्टेंस लाइन के नीचे होना चाहिए। तो उसके बाद देखिए हमें एक रेड कैंडल तो मिला है और यहाँ पे वॉल्यूम भी ठीक ठाक है, लेकिन हमें क्लोजिंग रेजिस्टेंस लाइन के नीचे नहीं मिला है। तो यहाँ पे हम वेट करेंगे, हम सेल साइड की तरफ नहीं जाएंगे। उसके बाद अगला कैंडल में और ज़्यादा निगेटिव वॉल्यूम दिखा और ये रेजिस्टेंस लाइन को ब्रेक करके नीचे क्लोजिंग दे दिया है। तो यहाँ पे हमें क्लोजिंग मिल गया है। अब हमें क्लोजिंग के बाद कंफर्मेशन के लिए वेट करना है। यहाँ पे हमें एक और कंफर्मेशन कैंडल चाहिए with red volume, volume red है, कंफर्मेशन कैंडल मिल गया। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। ये पॉइंट मेरा एसएल के रूप में काम करेगा और प्रीवियस जो भी स्विंग लो है इसके आसपास हम अपना टारगेट प्राइस रख देंगे। और देखिए लगभग इसने टारगेट प्राइस को हिट कर ही दिया, यानी तो वो यहाँ से रिवर्सल दिखा है, तो यहीं पे हम अपना PROFIT बुक करके निकल सकते हैं। यहाँ पे एनी how आपको कुछ ना कुछ PROFIT मिलता हुआ दिख जाएगा। PROFIT कम जरूर होगा लेकिन आपको PROFIT आसानी से मिलता हुआ दिख जाएगा। तो इस तरीके से जहां पे मैक्सिमम लोगों का लॉस हो रहा वहां पे हमने इस लॉस को क्या किया, अवॉइड किया। और इस लॉस को सिर्फ अवॉइड नहीं किया, इसको हमने PROFIT में भी कन्वर्ट किया है।
तो इस तरीके से आप मार्केट में अपने आप को लीडर बना सकते हैं, अपने आप को आगे बढ़ सकते हैं और अपने आप को लंबे समय तक रख सकते हैं। तो यहाँ पे हम एक और एग्जांपल देखते हैं जिससे आपको ये कॉन्सेप्ट और समझ में आएगा। और यहाँ पे हमने पहला एग्जांपल लिया था डेली चार्ट में और दूसरा एग्जांपल देख सकते हैं हमने आवरली टाइम फ्रेम में लिया, यानी यहाँ पे हमने डिफरेंट टाइम फ्रेम यूज करें जिसके आपको ये कॉन्सेप्ट समझने में आसानी हो, यानी किसी भी टाइम फ्रेम में आप ये काम कर सकते हैं। और यहाँ पे अब हम जो आ रहे हैं वो टाइम फ्रेम है आपका H D F C limited का है, 15 मिनट वाला टाइम फ्रेम है। सबसे पहले रेजिस्टेंस लेवल आइडेंटिफाई करना, हमने आइडेंटिफाई कर लिया, हमारा रेजिस्टेंस लेवल बन गया। उसके बाद प्राइस आपका एक स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल इसको ब्रेक करके ऊपर निकला, जहां पे हमें ग्रीन वॉल्यूम देखने को मिल रहा है। अगर हम यहाँ पे वॉल्यूम की बात करें तो देख सकते हैं आपको जबरदस्त ग्रीन वॉल्यूम देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, हम कंफर्मेशन के लिए वेट करेंगे। इस कैंडल के हाई के ऊपर अगर कुछ मिलता है ग्रीन कैंडल जहां पे स्ट्रेंथ हो तो हम बाई करेंगे, अदरवाइज नहीं करेंगे। यहाँ पे भी वैसा होता हुआ नहीं दिखा। उसके बाद आपको क्या देखने को मिल गया, आपको रेड वॉल्यूम कंटिन्यूस देखने को मिल गया और यहाँ पे दूसरा कैंडल इस रेजिस्टेंस लाइन को ब्रेक करके नीचे क्लोजिंग भी दे दिया है। और उसके बाद क्या करेंगे, हम कंफर्मेशन के लिए वेट करेंगे। और यहाँ पे देखिए कंफर्मेशन जो हमें मिला है, यहाँ पे कंफर्मेशन मिला है और साथ ही साथ एक निगेटिव पैटर्न भी होना चाहिए। यहाँ पे अगर आप बात करें तो आपको जो निगेटिव पैटर्न मिला है वापस से आपको डार्क क्लाउड कवर एक निगेटिव पैटर्न के रूप में मिलता हुआ दिखा है। इसके बेसिस पे हम ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं, लेकिन हमें जो एंट्री करना होगा इस लेवल के आसपास एंट्री करना होगा सेल साइड की तरफ, क्योंकि हम कंफर्मेशन के लिए वेट किए बिना जा नहीं सकते। और यहाँ पे हमने कंफर्मेशन के लिए वेट किया तो हमारे हाथ से ये अपॉर्चुनिटी मिस हो गया, क्योंकि यहाँ पे हम एंट्री लेंगे और ये पॉइंट मेरे एसएल के रूप में काम करेगा। देख सकते हैं एसएल काफ़ी बिग है, यानी यहाँ पे जो हमारा रिस्क है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज कर गया और रिवॉर्ड की तो हम बात ही नहीं करेंगे, इतना ज़्यादा रिस्क हम नहीं जाएंगे। तो यहाँ पे सारा कुछ हमारे फेवर में होने के बावजूद भी हम ट्रेडिंग नहीं करेंगे। तो जहाँ भी आप ट्रेड लो, चाहे सेल साइड की तरफ ट्रेड लो या कुछ भी ट्रेड लो, हम रिस्क फैक्टर को देखेंगे। रिस्क फैक्टर हमारे फेवर में नहीं है, हम ट्रेड इनिशिएट नहीं करेंगे। तो यहाँ पे हम ट्रेड ना करते हुए भी एक हमने ट्रेड लिया और काफ़ी हद तक अपने लॉसेस को प्रोटेक्ट किया है यहाँ पे। तो इसी तरीके से आप इस स्ट्रेटजी को यूज़ करते हुए क्या कर सकते हैं, आप bull trap से अपने आप को बचा के वहां से अपने ट्रेड को प्रॉफिटेबल ट्रेड बना सकते हैं। तो यहाँ पे आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आपको कैंडल्स के बारे में स्टडी करना या फिर चार्ट पैटर्न के बारे में स्टडी करना, तो हमने इसके लिए एक प्री डिफाइंड कोर्स हमने लॉन्च किया। उसके लिए आपको हमारा मोबाइल ऐप Equity2Commodity को डाउनलोड करना होगा प्ले स्टोर से, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। और वहाँ पे हमने एक स्टॉक मार्केट का बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक कंप्लीट कोर्स बनाया, जहाँ पे आपको बेसिक से सारा कुछ बताया जाएगा और आपको एक एडवांस लेवल तक सब कुछ बताया जाएगा, जिससे आप एक इंडिपेंडेंट ट्रेडर के रूप में काम कर सकते हैं। आपको ट्रेडिंग डिसीजंस लेने में किसी और की हेल्प की जरूरत नहीं पड़ेगी। साथ ही साथ हमारा फ्यूचर ऑप्शंस के ऊपर भी कोर्स है फ्रॉम बेसिक टू एडवांस, जहां पे आप फ्यूचर ऑप्शंस में भी आप इंडिपेंडेंट ट्रेड ले सकते हैं। हमने ऑप्शन चेन के बारे में बताया, हमने बताया कि कैसे आप स्ट्राइक प्राइस सिलेक्शन कर सकते हैं, यानी फ्यूचर ऑप्शंस में जो भी कुछ है लोअर लेवल से लेके सारा कुछ बताया।
जिससे आपको किसी और की हेल्प की जरूरत नहीं पड़ेगी और आप स्टॉक मार्केट को एज ए कैरियर के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं वो सारा कोर्स देखने के बाद। सो उम्मीद करते हैं कि आप हमारे कोर्स पे एक बार जरूर विजिट कीजिए, पसंद आता है तो इनरोल कर सकते हैं। सो इस वीडियो में भी अगर आपको कुछ डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहाँ पे आपको डाउट क्लियर किया जाएगा। वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि जब भी अपना नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।